हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी के लिए सुनहरा अवसर निकल के सामने आ रहा है। तिरपन सौ आंगनबाड़ी पदों पर होगी भर्ती, पैंतालीस दिनों में भर्ती पूरी होगी। रिक्त पदों पर शुरू होगी आंगनबाड़ी के तिरपन सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया। तो चलिए खबर को हम विस्तार से देख लेते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि निदेशक आईसीडीएस में सभी जिलाधिकारियों को दिए विज्ञापन जारी करने के निर्देश। तो चलिए अब हम खबर को देखते हैं। बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग में आंगनबाड़ी व मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं के रिक्त पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। इसके लिए निदेशक आईसीडीएस डॉक्टर सारिका मोहन की ओर से मंगलवार को सभी डीएम के तीन दिन में भर्ती के लिए भर्ती के लिए विज्ञापन जारी करने के निर्देश दिए गए हैं। प्रदेश में समय इस समय तीनों श्रेणी में करीब तिरपन सौ पदों पर खाली है। निदेशक आईसीडीएस ने जिला कार्यक्रम अधिकारियों को भी तीन दिनों में खाली पदों का ब्यौरा एनआईईसी की ओर से विकसित कर वेबसाइट पर अपलोड कर रिक्तियों के सापेक्ष भर्ती विज्ञापन जारी करने को कहा है। काफ़ी समय से आंगनबाड़ी केंद्रों पर रिक्त पदों से काम प्रभावित हो रहे हैं। इस पर जब सरकार ने मिशन रोजगार शुरू किया तो इन पदों पर भर्ती करने की कवायद शुरू हो गई। निदेशक ने बताया कि वेबसाइट बाल विकास बाल विकास S U P dot G O V dot in पर आंगनबाड़ी केंद्रों की रिक्त रिक्तियों का ब्यौरा आरक्षण सहित जिला स्तर पर फीड किया जाएगा। इसके लिए जिला कार्यक्रम अधिकारियों को लॉगिन आईडी और पासवर्ड दिया जा चुका है। आंगनबाड़ी, मिनी आंगनबाड़ी और सहायिकाओं को खाली पदों के भरने के संबंध में इससे पहले जनवरी में विस्तृत निर्देश जारी किए जा चुके हैं। उसी क्रम में अगले तीन दिनों में जिला जिलों में आरक्षणवार खाली पदों की फीडिंग वेबसाइट पर जारी की जाएगी। इसके बाद भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया जाएगा। पैंतालीस दिनों में पूर्ण होगी भर्ती प्रक्रिया। निदेशक ने बताया कि भर्ती प्रक्रिया की समय सीमा तय कर दी गई है। अगले तीन दिनों में विज्ञापन जारी होंगे। विज्ञापन जारी होने के इक्कीस दिनों तक ऑनलाइन आवेदन के लिए अभ्यर्थियों को समय दिया जाएगा। पूरी भर्ती प्रक्रिया विज्ञापन जारी होने के 45 दिनों के अंदर पूरी करने का आदेश दिया गया है।
तो ये आंगनबाड़ी में महिलाओं के लिए सुनहरा अवसर है। इसकी योग्यता की अगर हम बात करें तो योग्यता इंटरमीडिएट यानी कि ट्वेल्थ पास होंगे तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। जो महिलाएँ ट्वेल्थ पास हैं उनके लिए एक सुनहरा मौका मिल सकता है। इसमें अगर वेतनमान की बात करें तो इसमें वेतन करीब दस हज़ार के आसपास होगा। इसके अलावा इंसेंटिव और बहुत सी होती हैं, जैसे कि गर्भवती महिलाएँ आदि के डिलीवरी आदि के समय इनको कई चीज़ें कई तरह से इनको इंसेंटिव्स मिलते हैं। तो कुल मिला के ठीक ठाक ये कमाई कर सकती हैं अगर थोड़ा सा मेहनत करेंगी तो। हालांकि ये कोई सरकारी नौकरी कहने को तो है, लेकिन इसमें कोई उस तरह सरकारी नौकरी के फ़ायदे नहीं मिलते हैं जो परमानेंट कोई सरकारी नौकरी कोई विभाग में रह के काम करता है। लेकिन फ़िलहाल कुछ नहीं, जहाँ पे रोज़गार की इतनी मारामारी है वहाँ पे महिलाएं हाथ ज़रूर आजमा सकती हैं। इसमें कम से कम अपने परिवार को खुद समृद्ध हो सकती हैं, अपने पैरों पे खड़ी हो सकती हैं। तो ये रही अपडेट आप सभी के लिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।